अभी कुछ दिन पहले ही हम लोग ने मार्शल, एमबर्टन, ब्लुडू स्पीकर की अन्बॉक्सिंग और रिवीई से बिल्कुल डीटेल वीडियो बनाया था अगर आपने वो अभी तक चेक आउट नहीं किया है तो यहाँ पर दिये का लिंक पर आप चेक आउट करके देख सकते हैं और आज हम रिवीई करने वाले हैं इनका सेकेंड वर्जन जो की रिसेंटली ही लॉँच हुआ है इसका प्राइजिंग है अप्रॉक्सिमेटली 17 या 18,000 रुपीज के आसपास वैसे के प्राइस पॉइंट थोड़े पर फ्लक्चुएट होते रहते हैं तो मैंने बैटर यह किया है सारे के सारे पॉसिबल लिंक्स दे लिए हैं डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर जाके आप चेक आउट करके इसका करन्द प्राइस भी चेक कर सकते हैं और अगर आप मार्शल का कोई साब ही प्रोडट्ट true.in official website है उससे अगर आप purchase करेंगे बिल्कुल authorized dealer है यह मार्शल, Sonos, Amazfit, Sony ऐसे जो premium quality के segment के brands है बिल्कुल इन brands यह deal करती है website बिल्कुल आपको genuine products मिलने वाले है after sales service आपको बिल्कुल बढ़िया मिल जाएगी timely आपके पास product भी बहुच जाएगा delivery message कोई issue नहीं आने वाला है और आप compare भी कर सकते हैं जो अलग-अलग website पे यह products listed है true.in से अगर आप compare करेंगे तो आपको compare भी थोड़े बहुत कम price point में भी यह मिल सकते हैं और checkout के time पे अगर आप हमारा coupon code भी apply करेंगे लगया आपको instant discount भी मिल जाएगा सारे के सारे links देती है description में महाँ पर जाके आप checkout करके grab कर सकते हैं लेकर उससे पहले exactly देख लीजिए कि इसमें आपको क्या-क्या features मिलने वाले हैं हाला कि इसमें आपको enhanced battery life मिलने वाली है जो पुराना वाला version था उससे और इसमें आपको check mode मिल जाएगा multiple आप speakers connect कर सकते हैं एक time पे party mode में फबने हैं कि आपको इसमें आपको तो में आपको to one-two speaker का ऐसे बडिया सब की सब्सक्राइगा एं बोक्स के बैक साइं में कुछ फीचर्स मेंचंड है इसना पो आपको सिंगनेटर सांब साथी में इसना पो 30 आर्स का प्लेट आइ मिलेगा on a single charge स्टैक्ट मोड आप कनेक्टिविटी कर सकते हैं, IP67 वाटर एंडस्राइशन फीचर, Bluetooth वरजन 5.1 और जो मट्रिल यूस किया गया है, स्पीकर को बिल्ड करने में 50% रिसाइकल प्लास्चिक का यूसिज किया गया है, बड़िया इनिशेटिव है, बॉक्स के अंदर कॉंटेंट नेखेंगे तो आपको मिलेगा है, कुछ पेपर वर्ग अपने साब से इसको आप चेक आउट करके देख सकते हैं, इस अपने बुल्ड यूसिज को चार्ज कर सकते हैं, में प्रोड़क की बात करेंगे, इस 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 स्पीकर इन फीह ग्हीं को से मिलने वाला है, जैसे आपे अमबर्टन ता इस्टेके बिल्ड को भी और लेके, एंड फ्रेंड में आपको Marshall Branding के साथ प्रोपर आपको metallic grills मिल जाएंगी और जो toughness दी गई उससे वेलकुल compromise नहीं कियागा है वाई-चांस कुछ height से गिरता भी है स्पीकर तो ऐससे कोई दिक्कत नहीं आने वाली है इस साइड ने आपको Type-C का charging port मिल जाएगा अगर आप नीचे देखेंगे तो ऐससे कोई button नहीं है back side में आपको यह पे metallic grills मिल जाएंगी उपर आपको सारी की सारी functionality मिल जाएगी यह पे चेक आट कर सकते हैं कितनी battery बची ही इस speaker में प्रोपर आपको functionality साथ knob भी मिल जाएगा और यह बटन दियागे असे आप reset कर सकते है connectivity को जो knob दियागा अगर आप उसको long press करके तक हैंगे 3-4 seconds के लिए जो Bluetooth speaker यहाद आपको on हो जाएगा और on होते से ही यहाद आपको जो battery percentage यहाद आपको show कर देगा कितनी battery बची ही speaker की और simple steps आप connectivity कर सकते हैं उसके बाद यहाद आपको Marshall Bluetooth application का support मिल जाएगा इसमें आपको built-in equalizer modes मिलने वाले हैं इसमें आपको जो Marshall signature sound mode मिल जाएगा push mode मिल जाएगा, voice mode मिल जाएगा मांगे discuss करेंगे exactly इसके जो equalizer mode से कैसा आपको output प्रोवाइड करते हैं इसमें आपको मिलने वाला है stack mode का option इसमें आप मल्टिपल ऐसे Marshall के speakers connect करके party mode में प्ले कर सकते हैं अगर आपके बाद multiple Marshall speakers है तो यहांसे यूटलाइस कर पाएगे यहाद आपको about device के option मिल जाएगा more में आप जाएगे explore में तो यहाद आपको जो next track पर जाएगा swipe left करने पर previous track पर जाएगा swipe down करने में आपको जो volume इंक्रीज होती जाएगी swipe up करने में volume increase होती जाएगी knob बिल्कुल perfect तरीके सिफ वर्क करता इसको लेकि मुझे कोई issue नहीं लगा इसमें आपको IP67 water and dust tracing feature मिलेगा rain में भी utilize कर सकते हैं अगर आप चाहिए तो उसको नहाते भी इस कर सकते हैं SH को issue नहीं आने वाली है Bluetooth speaker को यहाँ पर देखा जाए आपको SH को जाता enhancement नहीं दी गई है second version में as compared to first version बस हलकी full कि आप बोल सकते हैं आपको better battery life मिल जाएगी जो पुराना वाल वर्जन तो उसमें आपको 20 hours का playtime मिलेगा उसमें आपको 30 hours का playtime मिलेगा single charge पे और इसमें भी आपको microphone का option नहीं दिया गया नहीं aux का input दिया गया आपको सिर Bluetooth connectivity मिलने वाली सका अब ध्यान में रखिएगा और इसमें भी आपको dual device pinning का support मिल जाएगा और जो knob का control है बिल्कुल perfect तरीके सिर्फ work करता उसको लेगे मुझे सच कोई issue नहीं लगा और साथी में इसमें आपको 20 watts का output मिलने वाला है SBC codec मिलने वाला है, AC codec नहीं मिलेगा ये भी आप ध्यान में रखिएगा अब हम करेंगे साथ sound test फिर हम decide करेंगे exactly आपका output कैसे मिलने वाला है मुझे को कितना बतारे कोई है कैसे तुझे से दिलना एगा है कोई है मुझे सच को बनाने जोईदी है रखिएगी वाली ती जोईया आपकी सिर्याई से लेकी है तुने काने साउंड टेस देखे आपको एक overview मिलके आपको आपको आउटपुट कैसे मिलने वाला है स्पीकर के थुरू हाला कि जो डिफरेंस है जो पुराना वाला स्पीकर था एंबर्टन और एंबर्टन उनमें आपको चाहता खास डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा loudness आपको almost equal मिल जाएगी लेकिन हाँ अगर आप 5-8 लोग की बीच में अगर आप gathering करते हैं, outing करते हैं, trips करते हैं, get together करते हैं, घर में अगर आप इसको प्लेस करते हैं छोटी-मोटी party भी arrange करते हैं उस purpose किलिस को आप definitely option में रख सकते हैं आपने सबको बढ़िया मिलने वाली है, और जिसके अलग अलग अगर उसमें सुनेंगे तो आपको विल्कुल best output मिलने वाला है और जो push वाला equalizer mode दियागे उसमें क्या करता है, हलकी full का फूल आईगा, हलकी full की enhancement base part को लेगे लेकिन ज्यादा difference मुझे नहीं लगा, पता नहीं क्यों लेकिन voice part को जो दिया गया है, जो equalizer mode दिया गया है, voice वाला, उसमें साफ सावी जो bass से काफिया तक कम कर देगा और जो vocal से clarity उसमें enhancement लाएगा लेकिन मेरे इसाफ से जो martial, signature, music है, उसमें अगर आप इसको सुनेंगे तो बिल्कुल आपको बिल्कुल बोलत रखते हैं, balance आपको music और base का output मिल जाएगा, full volume आप सुन सकते हैं, बिना किसी distortion के, जो clarity है, christness है, music part को लेके उसको बिल्कुल compromise नहीं किया गया, troubles आपको proper मिल ज चाहिए, इसको आप definitely अच्छे output के लिए option में रख सकते हैं, अगर आपको enhancement चाहिए, battery part को लेके, आपको check का option चाहिए, application का support चाहिए, multiple, आप इसे speakers connect करके, play कर पाए साथ में, तो इस purpose के लिए इसको बाप्शन में रख सकते हैं, halki full की जो price point है, इसलिए बढ़ाई गई ह अब आपने DCR matter करता है, मैंने आपको सारे pros and cons बताती है, speaker के बारे में, इसमें आपको microphone नहीं मिलने वाला है, aux का input नहीं मिलने वाला है, बाकि आपको music और basic compromise नहीं किया गया है, अगर आप एक बिल्कुल hardcore music lover हैं, आपको Marshall Band की तरफ ही जाना है, आपको output से compromise नहीं करना है, my personal experience with the Marshall M Button 2 Bluetooth speaker, hope you like this one and as I told you if you are new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible, so we can make more good stuff for you all, so thank you for watching this one and see you in the next video, thank you.